अगर आप भी भगवन श्री कृष्णा के भग थे, तो कमेंट में जय श्री कृष्णा जरूर लिखे। तो चलिए सुरू करते हैं आज की प्रस्तुती। धन्वान कौन नहीं होना चाहता है। मा लक्ष्मी को धन की देवी कहा जाता है। मान्यता है कि जिस घर में माता लक्ष्मी का वास होता है, वहां कभी भी धन्धान्य की कमी नहीं होती है। जीवन में हमेशा सुक्षान्ती बनी रहती है। प्रतिदिन भगवान विश्नों की पूजा आराधना के साथ मा लक्षमी की पूजा करने से घर में धन दौलत आती है। माता लक्षमी और भगवान विष्णू की कृपा से धन, वैभव और एश्वर्य में वृध्धी के साथ ही व्यक्ति के मान सम्मान में भी वृध्धी होती है। मान्यता है कि ऐसे लोगों की यश और कीर्टी चारों दिशाओं में फैलती है। वहीं जोतिश शास्त्र में कहा गया है कि जिस व्यक्ति पर माता लक्षमी की कृपा बरसने वाली होती है, या धन आगमन की संभावना बनती है, उसे पहले से ही कुछ शुब संकेत दिखाई देना शुरू हो जाते हैं। यदि आपको भी कुछ ऐसे संकेत दिखाई दें, तो समझ लीजिए कि आपके साथ कुछ अच्छा होने वाला है। चलिए जानते हैं इन संकेतों के बारे में। पहला संकेत, अचानक से आपके घर में काले रंग की चिंटियां आकर वर्तुल बनाकर कुछ खाने लगे, तो समझ लेना कि आपके घर में महालक्षमी जी का आगमन होने वाला और आपको अपार धन मिलने वाला है। यदि घर में अचानक काली चीटियां दिखाई देने लगें, तो यह एक शुब संकेत है। आपके जीवन में कोई बदलाव होने वाला है, कोई ऐसा परिवर्तन जो आपके लिए लाभदायक होगा, आपके परिवार के ल इश्ट रूप से समझ आ जाये की काले रंग की चीटियों का आगमन जीवन में बदलाव के लिए ही हो रहा है, तो उनके स्वागत में आटा डालना शुरू कर दें। ऐसा करने से आपके इश्ट देव को यह पता चल जाएगा, कि आप तक संकेत पहुँच चुका है, तो अपने आप वापस लोट जाएंगी। दूसरा संकेत, वैसे तो पक्षी अपना घोंसला पेडों की डाल पर ही बनाना पसंद करते हैं, लेकिन आज के समय में स्थान के अभाव में घरों की खिडकियों या रोशंदान आदी में भी पक्षी अपना घोंसला बना लेते अकसर देखने में आता है कि हमारे घरों में कई बार पक्षी अपने घोंसले बना लेते हैं या फिर मधुमक्खी आदी भी अपना चट्ता बना लेते हैं। क्या आपको पता है कि घर में किसी कीट का बसेरा होना या पक्षी का घोंसला बनाना आदी भी शुब और शुब संकेत देते हैं। शुब संकेत देते हैं। मान्यता के अनुसार आमतोर पर देखा गया है कि छिपकली को लोग बहुत अच्छा जन्तु नहीं मानते हैं। शुब संकेत देते हैं। कि यदी छिपकलिया एक दूसरे का पीछा करती हुई दिखाई दें तो यह घर की उन्नती का संकेत है। दीपावली के दिन तुलसी के पौधे में छिपकली का दिखाई देना तो अत्यंती शुब माना जाता है। यह अपार धन मिलने का संकेत है। चौथा संकेत। आमतोर पर जब हमारे हाथ या पैरों में खुजली होती है तो हम उसे अंदेखा कर देते हैं। जबकि घर के बुजुर्ग हमेशा कहते हैं कि पैर या हाथ में खुजली होने के पीछे कुछ शुब व अशुब संकेत छिपते हैं। हाला कि हम इस बात पर इतना ध्यान नहीं देते। लेकिन सामुद्रिक शास्त्र व शकुन शास्त्र में इस विशय को लेकर महत्वपूर्ण जानकारी दी गई है। इन शास्त्रों के मुटाबिक हाथ में हो रही कुजली आपको बताती है कि आपके जीवन में धन लाब होने वाला है या धन की हाने का सामना करना पड़ेगा। आएए जानते हैं कौने से हाथ में खुजली होने शुब होता है। यदि किसी को बार-बार बाएं हाथ में खुजली हो रही है, यह एक शुब संकेत है और इसका मतलब है कि आपको जल्द ही धन से जुड़ी कोई अच्छी खबर मिल सकती है। बाएं हाथ में खुजली होना धन लाब का संकेत देता है। यह धन लाब हाप को किसी भी माध्यम से हो सकता है। इसलिए जब भी बाएं हाथ में खुजली हो तो समझ जाईए कि अच्छे दिन आने वाले हैं। पाँचवा संकेत यदि सपने में ज़ाडू, उल्लू, घड़ा, बंसी, हाथी, नेवला, शंक, छिपकली, तारा, साम, गुलाब, आदी दिखाई दे तो यह धन प्राप्ती का संकेत है। चठा संकेत ऐसा कहा जाता है कि सुबह उठते ही शंक की आवाज सुनाई दे और शाम को भी सुनाई दे तो यह महालक्ष्मी के आगमन का संकेत है। साथवा संकेत यदि आपको घर से बाहर जाते हैं, गन्ना दिखाई दो तो यह भी धन प्राप्ती का संकेत है। आठवा संकेत उल्लू को माता लक्ष्मी का वाहन माना गया है। उल्लू को लेकर हमारे समाज में कई तरह की मान्यताएं प्रचलित हैं। उल्लू को अक्सर रात का राजा कहा जाता है और उसे अच्छा या बुरा होने का पूर्वाभास हो जाता है। शकुन शास्त्र के अनुसार उल्लू का दिखना कई जगह शुभ माना जाता है तो कई जगह अशुभ माना जाता है। जैसे अगर आप किसी यात्रा पर जा रही हैं और रास्ते में उल्लू दिख जाए तो यह धन प्राप्ती का संकेत होता है। वही अगर उल्लू घर आ जा इस से घर की उन्नती रुक जाती है। आईए जानते हैं कि अगर उल्लू इस समय दिख जाए तो यह शुब संकेत माना जात है और अचानक से खूब पैसा मिलता है। नववा संकेत यदि आप किसी काम से कहीं बाहर जा रहे हो और रास्ते में कोई कुट्ता अपने मुह में खाने वाली कोई शाकाहारी चीज या रोटी लाता हुआ दिखाई देता है तो यह इस बात की ओर संकेत करता है कि आपको कहीं से धनलाब होने वाला है। दस्वा संकेत यदि आपको सुबह सुबह घर से बाहर निकलते ही कोई जाडू लगाता दिखाई दे और ऐसा लगातार कई दिनों तक चलता रहे तो समझ लें कि आप बहुत जल्द धन्वान बनने वाले हैं। सपने देखना एक सामान्य प्रक्रिया है। सपने कई लोग देखते हैं, खास कर लोगों को रात में सपने ज्यादा आते हैं। कुछ सपने खराब होते हैं, कुछ अच्छे तो कुछ काफी डरावनी होते हैं। रात में देखा गया सपना हमारे जीवन पर विशेश प्रभाव डालता है। यह सपने शुब और अशुब के संकेत लाते हैं। कई लोगों ने सपने में ज़ाडू लगाना या ज़ाडू लगाते हुए खुद को देखा होगा। हिंदू धर्म में ज़ाडू का विशेश महत्व है। ज़ाडू को कई शुब और अशुब संकेतों से जोडा जाता है। ज़ाडू को मा लक्षमी का रूप माना जाता है। अगर आपको भी ऐसी सपने दिखाई दो तो यह भी धन प्राप्ती का संकेत है। दोस्तों आपको आज का विडियो केसा लगा हमें कमेंट करके जरूर बताएं। ऐसे ही ज्यान बर्धक शास्त्र की बाते जानने के इले हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें।